Finally Pokemon anime series के अंदर एस का एक ऐसा फ्रेंड आने वाला है जिसको तुम सबने काफी ज्यादा नफरत किया, लेकिन आज उसी की रिटर्न वीडियो तुम देखने आ चुके हो। ये है समय का पहिया, जो कल बुरा वो आज अच्छा हो सकता है, यानी कि गो कमबैक कर सकता है पोकेमोन एनिमे सीरीज के अंदर। काफी बड़ा प्रूफ हमको मिल चुका है। प्लस साथ में गीता की पोकेमोन लीग भी शुरू होने वाली है और दोनों न्यूज एस के रिटर्न के बैकग्राउंड को काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग कर दे रहे हैं। तो बात करते हैं, उससे पहले यार ओल्ड गुरुजी वापस आ चुका है। बहुत सारे लोग टेंशन ले रहे थे कि भाई तुम पोकेमोन को क्विट मत करो मत करो। अरे भाई मेरा जो लास्ट वीडियो था उसमें मैंने पोकेमोन को क्विट नहीं किया, बल्कि मैंने बस इतना बोला कि अगर 10 वीडियो में पोकेमोन के ऊपर बनाता हूं तो अब 10 में से 9 वीडियो पोकेमोन के ऊपर आएंगे और एक होगा दूसरे एनिमे सीरीज के ऊपर, ताकि हम एक्सपांड कर पाए और तुम्हें और नए नए वैरायटी के कंटेंट को प्रोवाइड कर पाए। तो समझे, अब शुरू करते हैं। सबसे पहले देखो पोकेमोन के ओपनिंग सॉन्ग तुम जानती हो ना कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, और ओपनिंग सॉन्ग यार स्टोरी में क्या होने वाला है हमको पहले ही बता देते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमको पोकेमोन एनिमे सीरीज के अंदर जर्नीज के अंदर गेरी और आयरिस ओपनिंग सॉन्ग में देखने को मिल गए और फिर वो एनिमे सीरीज के अंदर भी आ गए। लेकिन कई कई बार ओपनिंग सॉन्ग झूठ भी बोलते हैं। लाइक हमको जर्नीज के अंदर ही ये दिखाया गया कि लुकारियो और चाइल्ड का मुकाबला होगा, लेकिन वैसा कुछ था नहीं। तो तुम समझ गए ना, ओपनिंग सॉन्ग ज्यादातर केसेस में सही होते हैं, लेकिन कभी कभी वो हमको गुमराह करने के लिए भी बनाए जाते हैं। तो होराइजन के अंदर क्या हुआ तुम लोग यही सोच रहे हो। तो होराइजन का ओपनिंग सॉन्ग अभी हाल ही में अपडेट हुआ, जिसके अंदर हमको Suicune, Entei and Raikou Pokemon in short अपने लेजेंडरी बीस्ट पोकेमोन दिखाई जा रहे हैं। आप लोगों को तुम जानते ही हो, अगर लेजेंडरी बीस्ट आता है तो उसके अंदर सुइकुन है, सुइकुन हमको दिखा दिया गया है। तो लोग बोल रहे हैं अबे देखो अंधो, अरे गरीबो देखो सुइकुन वापस आ चुका है, क्योंकि यार सुइकुन पोकेमोन पूरे के पूरे पोकेमोन एनिमे सीरीज के अंदर सिर्फ गो के पास है। तो काफी ज्यादा चांसेस है कि यार गो भी पोकेमोन एनिमे सीरीज में कमबैक कर जाए। ये भी हाल ही में ये सुनने में आया था पोकेमोन वालों का ये प्लान था कि यार ओल्ड कैरेक्टर को टाइम टू टाइम होराइजन्स के अंदर कमबैक कराएंगे, लेकिन अभी तक हमको एक भी ओल्ड कैरेक्टर देखने को नहीं मिला है। तो वो गो हो सकता है, because तुम याद करो जर्नीज के वो दिन जहां पे बताया जा रहा था कि Ash Ketchum को एनिमे सीरीज से निकाल दिया जाएगा और गो बनेगा नेक्स्ट हीरो पोकेमोन का, लेकिन उसको कैंसिल कर दिया गया। तो उसी को थोड़ा सा घुमा के हमको गो दिखाया जा सकता है होराइजन्स के अंदर, because मौका है, दस्तूर है, तो मार दो ना हथौड़ा, क्योंकि यार गो को ये रिटर्न लाने का बेस्ट टाइम है, because एंटे आने वाला है। तो एंटे की स्टोरी से इसको काफी अच्छी तरीके से कनेक्ट कर सकते हैं। और एक और रास्ता है, हमको भले ही गो को मत लेके आओ, लेकिन जो हमको ये सुइकुन दिखाया जा रहा है ना, वो यार एंटे का बेस्ट फ्रेंड दिखाया जा सकता है, यानी कि हमको पास की कहानी दिखाई जाएगी गो के सुइकून की, कि वो किस तरीके से रहता था और वो इतना वीक क्यों हो गया। ऐसा पॉसिबल है सुइकून ने और राइको ने अपनी पावर को एंटे को दे दिया ताकि वो दुनिया को बचा सके एंड वो पैराडाइज की रक्षा कर सके। That's why सुइकून इतना ज्यादा वीक हो गया, उसकी पावर बिल्कुल बेकार हो गई, वो इतना वीक हो गया कि वो नेट से हार गया। तो ये काफी अच्छा कॉलबैक होगा अपनी सबसे बड़ी गलती को सुधारने का, because Pokemon journeys ने जो गलती करी उसके लिए आज भी सुइकून बेचारा ट्रोल होता है। तो उसकी कहानी को यार एक अच्छी सी बैक स्टोरी प्रोवाइड कराकर हमको सुइकून से और ज्यादा कनेक्ट कराया जा सकता है। तो ये काफी अच्छा तरीका है गो को कमबैक कराने का। तो अगर ये पास की कहानी नहीं होगी, प्रेजेंट की कहानी है, तो यार अपना गो भी साथ में आ सकता है। गो को मैंने काफी हेट किया, अभी भी करता हूं, मैं मेरे शब्दों से नहीं मुकरने वाला, लेकिन अगर गो कमबैक कर जाएगा तो ये काफी बड़ी लीड होगी, काफी बड़ा हिंट होगा, काफी बड़ा प्रूफ होगा हम सभी पोके फैन के लिए कि एस भी पक्का फ्यूचर में आ जाएगा। वैसे एस को कमबैक कराने के लिए गो की हमको आवश्यकता नहीं है वैसे तो, लेकिन अगर गो आ रहा है अच्छी बात है, वरना गीता की पोकेमोन लीग में भी हमारा Ash Ketchum आ सकता है, because opening song में हमको गीता और उसका आइकॉनिक पोकेमोन, कोई पालदिया का पोकेमोन है, मुझे नेम नहीं पता, वो हमको दिखा दिया गया है। तो शायद तक से गीता अपनी पोकेमोन लीग को शुरू कर सकती है और एनिमे सीरीज में हमको पोकेमोन लीग वाला आर्क भी देखने को मिल सकता है। अगर ऐसा होता है तो Ash Ketchum या फिर गो या फिर कोई भी एस का फ्रेंड हमको इस लीग में पार्टिसिपेट करता हुआ दिख सकता है। I hope Leone आ जाए, पर यार क्या ही मजा आ जाएगा अगर लियोन कमबैक कर जाएगा। वैसे ये अलग बात है, तो तुम समझ चुके हो ना ये दोनों न्यूज जो है ना कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन बहुत सारे लोग ये भी बोलेंगे कि भैया वो सुइकून आ रहा है, इसका मतलब ये नहीं है वो यार सिर्फ गो का सुइकून होगा, because anime series में हमने बहुत सारे सुइकून को देख रखा है, जैसे कि जोटो में एस ने अपनी जर्नी की शुरुआत की थी एक सुइकून को देखकर, जो कि आगे आने वाले एपिसोड में आया भी था। फिर सीनो में भी एक हमको सुइकून देखने को मिला नर्स जॉय का बेस्ट फ्रेंड के रूप में। फिर हमने सेल्बी वाली मूवी में, जोरोक वाली मूवी में, पोकेमोन जर्नीज में गो के सुइकून को देखा। तो हमने अभी तक एनिमे सीरीज में 4 से 5 सुइकून को मिल चुके हैं। तो इसका मतलब तो यही है सुइकून काफी सारे होते हैं, ये बात हम समझ चुके हैं। अगर हम सुइकून और लेजेंडरी बीस्ट के ओरिजिन को देखें तो यार ऐसा संभव नहीं होना चाहिए था, because ये जो तीनों पोकेमोन है ना वो पहले नॉर्मल पोकेमोन हुआ करते थे, लेकिन हो-ओ ने इनको रिवाइव किया एंड लेजेंडरी पोकेमोन बना दिया। तो टेक्निकली तो सुइकून, एंटे और राइकू सिर्फ एक ही होने चाहिए थे, लेकिन एनिमे सीरीज में हमको इनको बहुत सारा दिखाया गया। ऐसा हो सकता है कि यार पहले वाले जो ओजी लेजेंडरी बीस्ट थे उन्होंने अपने आप को विलुप्त होने से बचाने के लिए अपनी जनसंख्या को बढ़ा दिया, इस लेजेंडरी पोकेमोन एक से ज्यादा हो गए। और अगर तुम इस इमेज को ध्यान से देखते हो तो इसमें एंटे पोकेमोन काफी ज्यादा जाइंट फील होता है। तो पहले के पोकेमोन काफी जाइंट थे, फिर धीरे धीरे वो छोटे हो गए। ये तो कुछ नहीं, पोकेमोन का जो अगला एपिसोड होगा मे बी एपिसोड 75, उसके अंदर काफी ज्यादा मजा आने वाला है। होराइजन्स को लेके मैं काफी एक्साइटेड हूँ पर्सनली इसी एपिसोड को लेके, because बताया जा रहा है कि इस एपिसोड में हमको लूसियस और उसकी कहानी को दिखाया जाएगा जो कि मजेदार होने वाली है। भाई तुम बस इस इमेज को देखो, जो कि पोकेमोन वालों ने अपने ट्विटर पर डाला। पर यार जो तुम इस फ्रेम को देख रहे हो, स्काई को देखो, पोकेमोन के स्केल को देखो, कितना ज्यादा हाई हो चुका है। ये सीन कोई एपिसोड का नहीं बल्कि मूवी का लग रहा है। और मैं होराइजन की तारीफ कर रहा हूं तो बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि भाई पैसे खाए तूने, पोकेमोन वालों ने तुझे पैसे दिए। भाई पागल पागल हो क्या, पोकेमोन वाले कब से पैसे देने लगे यार। पर यार उल्टा वो स्ट्राइक मारते हैं, इसलिए मैं भाई इमेजेस का यूज कम करता हूँ, गेम प्ले वगैरह डाल देता हूँ, तो समझा करो ऐसे पैसे वैसे नहीं मिलते। और मैं यहाँ पे कहना चाहता हूँ कि यार अगर होराइजन स्टार्टिंग में खराब कर रहा था, मैंने उसको क्रिटिसाइज भी किया, अगर वो अब अच्छा कर रहा है तो अच्छा बोलना भी हमारा फर्ज है ना। किसी चीज के पीछे इतना मत पड़ो कि तुम्हें उसकी अच्छाई भी ना दिखे। हाँ, एस का फैन मैं भी हूँ, पोकेमोन होराइजन में मुझे भी कमियां लगती है because S की कमी मुझे भी महसूस होती है, लेकिन अगर वो स्टोरी के मामले में कुछ नया कर रहा है, हमको कुछ नयापन दिखा रहा है, तो उसकी तारीफ भी करनी चाहिए। होराइजन की प्रेजेंट कहानी मुझे उतनी अच्छी नहीं लगती है, लेकिन जो पास्ट की कहानी है, लूसियस की कहानी है, लूसियस की मिस्ट्री है, उसको लेके सारे फैन एक्साइटेड है। एक्चुअल में लूसियस एक ऐसा कैरेक्टर है ना जिसको यार सारे पोकेमोन फैन पसंद करते हैं। बहुत ही कम फैन होंगे जो कि इसको नफरत करते होंगे, इसके बहुत ही कम हेटर्स होंगे, क्योंकि पोकेमोन में कुछ काफी कम ही गिने चुने ऐसे कैरेक्टर है जिसको फैंस दिल खोल के पसंद करते हैं, जैसे कि Ash Ketchum, सर एरन और लूसियस भी अब उनमें से एक बन चुका है। तो हाँ, हम थोड़ा राह से भटक गए, ये हमारा टॉपिक नहीं है आज का, लेकिन हमारा टॉपिक है गो के बारे में। तो सीधा सीधा मैं तुम्हें बता देता हूँ कि यार गो और गीता के बीच में क्या कनेक्शन है एंड Ash Ketchum के आने के चांसेस कितने हैं परसेंटेज वाइज मैं तुम्हें बता देता हूं। तो सबसे पहले गो के यहाँ पे आने के चांसेस 15% है और 85% चांस है कि यार सुइकुन जो हमको दिखाया जाएगा वो गो का नहीं होगा। और बात करें Ash Ketchum के खुद पार्टिसिपेट करने की गीता की पोकेमोन लीग में, तो वो सिर्फ और सिर्फ 4% है और एस के कुछ फ्रेंड्स आ सकते हैं, उसके चांसेस 40% है। और खुद गो गीता की पोकेमोन लीग में जा सकता है, उसके ऑलमोस्ट 50% चांस है। तो मैंने तुम्हें बता दी है परसेंटेज वाइज ताकि तुम्हें कोई कंफ्यूजन ना हो कि क्या है कैसे है, तो समझ चुके हो ना। गो के चांसेस तो बन रहे हैं एनिमे सीरीज में आने के। तो बस आरसीएस से प्रार्थना करो, दुआ करो कि यार जो भी हो अच्छा हो और एस और गो भाई हमको एनिमे सीरीज में देखने को मिल जाए। बुरे से बुरे सपने में नहीं सोचा था एक दिन गो के लिए इतना एक्साइटेड हूंगा। तब तक के लिए बाय बाय।